नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary। क्या ये कम आश्चर्य की बात है कि जिन निहंगों ने गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी का नाम लेकर के, बहाना बना करके तरन तारन के एक 35 साल के दलित युवक लखवीर की तलवारों से काट करके निर्मम हत्या कर दी, वो अब संयुक्त किसान मोर्चा और सोनीपत के पुलिस प्रशासन को धमकी देने पर आमादा है, धमकी देने पर उतर आए हैं। और मसला क्या है? अब तक 4 निहंगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है या उन्होंने सरेंडर किया है। अब निहंग कह रहे हैं कि इससे ज्यादा गिरफ्तारी वो नहीं होने देंगे, वो और निहंगों का सरेंडर नहीं करेंगे। और अगर पुलिस प्रशासन ने जोर जबरदस्ती करने की कोशिश की तब अप्रिय हालात पैदा हो जाएंगे। और उधर संयुक्त किसान मोर्चा जो निहंगों से अपना पल्ला झाड़ रहा है, जिसने इस घटना के तुरंत बाद इस कृत्य की निंदा की, यानी अपना पल्ला झाड़ा और कहा कि निहंग जो यहां डेरा डाले पड़े हैं और इस तरह की गतिविधियों में संलिप्त हैं, उनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है। योगेंद्र यादव ने क्या कहा है? उन्होंने कहा कि ये कोई धार्मिक मोर्चा नहीं है, बल्कि ये किसान मोर्चा है, इसमें निहंगों के लिए कोई जगह नहीं है, लेकिन वे हटने को तैयार ही नहीं हैं। वस्तु स्थिति क्या है? पिछले दस साढ़े दस महीने से ये किसान मोर्चा लगा हुआ है और ये निहंग भी यहाँ हैं। और सिंघु बॉर्डर पर तो जहां स्टेज लगी हुई है उसके ठीक पीछे की तरफ निहंगों ने अपने डेरे बना रखे हैं, अपने अस्थायी गुरुद्वारे बना लिए हैं। वहां लंगर चलता है, वहां अस्पताल स्थापित है, वहां इनके घोड़े बंधे हुए हैं, वहां गुरु ग्रंथ साहब का प्रकाश भी हो रहा है।
यानी इन्होंने एक अपना पूरा उपनगर बसा रखा है वहां पर। तो क्या साढ़े दस महीने से संयुक्त किसान मोर्चा को ये निहंग और इनके कारनामे दिखाई नहीं दे रहे थे? बल्कि कहना चाहिए कि जब शुरू शुरू में ये लोग यहाँ आकर के डेरा डाल करके रहना शुरू किए थे, यानी संयुक्त किसान मोर्चा के लोग, उस समय तो बाकायदा किस किस तरह के प्रचार किए गए थे कि मसाज के लिए अलग डेरे हैं, जिम के लिए अलग डेरे हैं, कपड़े प्रेस करने के लिए अलग हैं, कपड़े धोने के लिए अलग हैं, तरह तरह के मिष्ठान बनाए जा रहे हैं, पकवान बनाए जा रहे हैं, अत्याधुनिक मशीनें लगाई गई हैं रोटियां पकाने की और रोटियां बनाने की, तरह तरह की मिठाइयाँ, तरह तरह के द्रव्य पदार्थ लोगों को परोसे जाते थे, मेवे यानी जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो परोसे जाते थे। और उस समय नगर कीर्तन भी होना शुरू हो गया था। तो वो कौन कर रहा था? यही निहंग कर रहे थे जो घोड़ों पर सवार होकर के सुबह के समय नगर कीर्तन करते थे। सब संयुक्त किसान मोर्चा को ये सुध क्यों नहीं आई कि ये निहंग यहाँ क्या कर रहे हैं और आगे चल कर के ये कितना खतरनाक साबित हो सकते हैं। अब कहा जा रहा है कि साहब करीब दो महीने पहले जो इनके एक नेता हैं राजेवाल, उन्होंने कहा था कि साहब इनको यहाँ से हटाया जाए, बलबीर सिंह राजेवाल ने, कि इनका यहाँ कोई काम नहीं है और इनको यहाँ से चले जाना चाहिए। तो उस वक्त जो है राजेवाल की इस बात का विरोध किया गया था कि निहंग जो हैं वो तो किसानों की हिमायत के लिए आए हैं, इन्हें कैसे हटाया जा सकता है। लेकिन गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी मामले में निहंगों की तरफ से एक युवक की जिस तरीके से हत्या की गई, उसको लेकर के फिर से इनके यहाँ मोर्चा जमाने से और इस तरह की कारस्तानी करने को लेकर के गंभीर सवाल खड़े हुए हैं। अशोक श्रीवास्तव जो दूरदर्शन के सीनियर एंकर हैं, उनका एक ट्वीट मैं पढ़ रहा था सुबह, उन्होंने तो कहा है कि ये गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी का तो बहाना बनाया जा रहा है, एक्चुअल में तो वो इनका सेवादार था लखबीर, और उसने टेंटों में कुछ ऐसा होते हुए देख लिया था जिसकी किसी को उम्मीद नहीं थी और शायद इसीलिए उसकी निर्मम हत्या कर दी गई ताकि बात बाहर तक ना पहुंचे। उन्होंने अपने ट्वीट में यह भी लिखा है कि ये क्या मसला था, इसकी जांच होनी चाहिए। हालांकि अशोक श्रीवास्तव ने इसका खुलासा नहीं किया है ट्वीट में कि उनको ये बात कहां से और कैसे पता चली है। जो सूचना मिल रही है वो ये है कि जो निहंग हैं ये निरंकुश हैं और संयुक्त किसान मोर्चा के स्टेज के ठीक पीछे इनके तंबू लगे हुए हैं। यहां पर उनकी ओर से गुरु ग्रंथ साहब का प्रकाश भी किया हुआ है, घोड़े बांध करके रखे हुए हैं और निहंग अक्सर स्टेज पर नंगी तलवारें लेकर के पहुंच जाते हैं और किसान नेताओं को भी ललकारने लगते हैं। और यही नहीं, वो कई बार किसान नेताओं को अपने आदेश भी सुना चुके हैं। और ये भी जानकारी मिल रही है और ये कहा गया है कि जरा वीडियो फुटेज उठा करके देखिए गणतंत्र दिवस के 26 जनवरी को जब दिल्ली में किसानों की तरफ से ट्रैक्टर परेड की गई थी तो लाल किले की तरफ जाने वालों में सबसे आगे ये निहंग ही थे। बैरिकेड तोड़ने की बात आई तो वो सबसे आगे रहे। ट्रैक्टर मार्च के आगे आगे घोड़ों पर ये लोग चल रहे थे, तब भी इन्हें लेकर कई तरह की आवाजें उठी थी, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया। और हालात ये हैं, ग्राउंड रिपोर्ट कुछ अखबारों में छप रही हैं। इनके जो निहंग महाराज हैं बलविंदर सिंह, किसान मोर्चा के इस बयान को कि हमारा इन निहंगों से कोई लेना देना नहीं है और इनको यहां से चले जाना चाहिए, उन्होंने इस बयान को ही निंदनीय बता दिया और कहा कि निहंग उनके आंदोलन का हिस्सा है। और उन्होंने ये भी कहा कि हम तो किसान आंदोलन को समर्थन देने आए हैं, हम उनके साथ थे और रहेंगे। और युवक की हत्या को लेकर के बलविंदर सिंह ने यह कहा कि जो कुछ हुआ वो भीड़ ने किया और जिसकी हत्या हुई वो साढ़े तीन बजे हमारे पवित्र गुरु ग्रंथ साहब को उठा करके भागा था, लेकिन उसे भीड़ ने पकड़ लिया। उसके साथ जो भी हुआ ठीक हुआ। ये इनके निहंग महाराज का कहना है, बलविंदर सिंह का।
और मसला यहीं तक नहीं है, ये लोग कह रहे हैं कि हम तो यहाँ से नहीं जाएंगे क्योंकि हम किसान मोर्चा की सुरक्षा के लिए आए हैं, आंदोलनकारियों की सुरक्षा के लिए आए हैं। अगर इनको पुलिस यहाँ से उठाती है तो हम बीच में आ जाएंगे और पुलिस का मुकाबला करेंगे। इन्होंने ये भी दावा किया है कि हमारे पास तो बहुत माल मसाला है, यानी हम अस्त्र शस्त्र सब कुछ लेकर के चल रहे हैं, आए हैं और पूरी तैयारी के साथ हैं। और एक खबर और आ रही है, वो ये है कि निहंगों ने किसान मोर्चा के नेताओं को ही उल्टे फटकार लगा दी है। यानी बलबीर सिंह राजेवाल और योगेंद्र यादव ने जो कहा है कि ये लोग यहाँ से चले जाएं, इनसे हमारा कोई वास्ता नहीं है और ये कोई धार्मिक मोर्चा नहीं है, ये किसान मोर्चा है, तो इस पर उन्होंने ये कहते हुए फटकारा है कि ये कानून की बात तो ना ही करें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने तो इन तीनों कृषि कानूनों पर दो साल के लिए रोक लगा रखी है, फिर ये यहाँ क्यों बैठे हैं? अगर सुप्रीम कोर्ट इन कानूनों पर रोक लगा चुकी है तो इनके यहाँ बैठे रहने का क्या मतलब है? और उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी हुई है, इसकी अगर निष्पक्ष जांच हुई तो बड़ा कांड निकल करके सामने आएगा। और ये भी कहा गया है कि सरकार आंदोलनकारियों को, सिखों को आतंकवादी बता रही है, जबकि सरकार खुद आतंकवादी है। और सिंघू बॉर्डर पर जो निहंग बैठे हैं उन्होंने हरियाणा पुलिस को भी धमकी दे डाली है। 16 अक्टूबर की रात को भगवंत सिंह मान, भगवंत सिंह और गोविंद प्रीत सिंह ने सरेंडर किया था और उन्होंने इसके बाद ये कह दिया निहंगों ने कि अब हम और किसी साथी का सरेंडर नहीं करवाएंगे। और साथ में ये भी धमकी दे दी कि अगर और लोगों को गिरफ्तार करने की बात कही गई तो जिन्होंने अब तक चार लोगों ने सरेंडर किया है उनको भी हम छुड़वा लेंगे। ये जो धमकी दी है ये राजा राम सिंह हैं, इनके बाबा रा, रामा रा, राजा राम सिंह, उन्होंने धमकी दी है कि अब किसी और निहंग को गिरफ्तार करने की बात की गई तो वो उन चार साथियों को भी छुड़वा लाएंगे जिन्होंने इस मामले में अब तक सरेंडर किया है। तो इससे आप अंदाजा लगाइए कि इनका दुस्साहस किस सीमा तक बढ़ा हुआ है। और।
अब तक जिन लोगों ने सरेंडर किया है उनमें एक तो नारायण सिंह हैं, एक सरबजीत सिंह जिन्होंने सबसे पहले सरेंडर किया था, और दो ये यानी भगवंत सिंह और गोविंद प्रिंस प्रीत सिंह। और सबसे चौंकाने वाली बात क्या है, ये जो नारायण सिंह हैं ये अमृतसर पहुंच गए थे इस कांड के बाद और इन्होंने वहां खुद को सरेंडर किया, यानी अकाल तख्त के सामने, और वहां इनका सम्मान किया गया, इनके गले में नोटों की माला डाली गई। तो ये हाल है कि ये लोग अब मनमानी करने पर उतर आए हैं और इन्होंने किसान मोर्चा के नेताओं को भी धमकाना शुरू कर दिया है। इन्होंने जो सोनीपत पुलिस प्रशासन हरियाणा सरकार है उसको भी धमकाना शुरू कर दिया है। आज सुबह मेरे पास एक व्हाट्सएप आया और ये व्हाट्सएप आया गौरव प्रधान के टेलीग्राम के हवाले से, और इसमें कुछ बहुत महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं। इसमें यह कहा गया है कि किसानों के नाम पर शुरू हुई इस नौटंकी पर मोदी सरकार ने कुछ ना करके इसका असली चेहरा सामने ला दिया है। सरकार ने कुछ नहीं किया और कथित किसान आंदोलन खूंखार हैवानों का आंदोलन बनकर के सामने आया, यानी बेनकाब हो गया। कनाडा पाकिस्तान से फंडेड खालिस्तानी आतंकवादियों के आंदोलन को पिछले एक साल से किसान आंदोलन साबित करने का भरसक प्रयास किया जा रहा था। देशवासियों के मन में इनकी छवि भी किसानों वाली ही बनी थी। कुछ वास्तविक किसान संगठन भी इनके बहकावे में आकर के आंदोलन में शामिल हो गए थे। ये लोग चाहते थे कि सरकार इनके खिलाफ कोई एक्शन ले। अगर सरकार कोई सख्त एक्शन लेती तो उसके रिएक्शन में ये लोग पूरे देश को जलाने की फिराक में थे। सरकार ने कुछ नहीं किया। एक महीना बीता, दो महीना बीता, चार महीना बीता, लेकिन सरकार ने कुछ नहीं किया। सरकार के कुछ ना करने से खालिस्तानी गद्दारों को उनका प्लान फेल होता दिखा। वे बुरी तरह खिसिया चुके थे। इसी खिसियाहटों में इन्होंने हिंसा करनी शुरू कर दी। लाल किले पर हुई हिंसा को पूरे देश ने देखा। इन्होंने सोचा कि इस हिंसा के बाद सरकार आंदोलन को कुचलने के लिए कोई एक्शन लेगी, लेकिन सरकार ने तब भी कुछ नहीं किया। इनका प्लान बुरी तरह फ्लॉप हो गया। आंदोलन से जुड़े कुछ वास्तविक किसान संगठन इस घटना के बाद आंदोलन से एक एक करके अलग हो गए। लाल किले पर हुई हिंसक घटना ने।
अपना काम करना शुरू कर दिया। एक एक करके इनको चिन्हित करके गिरफ्तारी होनी शुरू हो गई। चूंकि फंडिंग बहुत बड़ी है और विपक्ष का भी पूरा सहयोग मिल रहा है, तो इन लोगों ने 2022 में होने वाले चुनाव तक इस आंदोलन को एक्सपेंड करने का प्लान बनाया और किसान के वेश में भिंडरा वाले की तस्वीर वाले पोस्टर लेकर निकल पड़े उत्तर प्रदेश। यहाँ इन्होंने केंद्रीय मंत्री के काफिले पर हमला किया, जिसमें गाड़ी से कुचल करके चार लोग मारे गए, जिसके बाद इन लोगों ने चार भाजपा कार्यकर्ताओं की डंडों से पीट पीट कर दर्दनाक हत्या कर दी। ये लोग दरबारी मीडिया के साथ मिलकर अपने इस कृत्य को जस्टिफाइड करने लगे, लेकिन उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने इस बार इनकी योजना पर पानी फेर दिया। सारे विपक्ष के नेताओं को हिरासत में ले लिया, लखीमपुर जाने से रोक दिया। सरकार की तरफ से सभी मृतकों के परिजनों को 45 लाख रुपया मुआवजा दिया गया। सरकारी नौकरी देने के ऐलान हो गए ताकि कोई भी गिद्ध नेता आग में घी ना डाल सके। इन्होंने उत्तर प्रदेश को जलाने का प्लान किया था जो फेल हो गया। वापस ये लोग खिसिया करके सिंधु बॉर्डर पहुंचे और इनमें से कुछ ने खिसियाहट में एक दलित की हत्या कर डाली, लेकिन इस बार इस हत्या को जस्टिफाई करने की कोई ठोस वजह नहीं थी। इन्होंने पवित्र ग्रंथ की बेअदबी का बहाना बनाया, लेकिन ये बहाना चल नहीं सका। अब वही दरबारी मीडिया जो कल तक इनको किसान बता रहा था, वही बड़ी-बड़ी हेडलाइन में इन्हें हैवान बता रहा है। और इन्हें किसानों, इन्होंने जो किसानों का चोला पहन रखा था, एक एक करके वो अब उतर रहा है, पूरा देश देख रहा है। सरकार तो कुछ नहीं कर रही, लेकिन कानून अपना काम कर रहा है। सरकार ने कुछ भी ना करके इनके षड्यंत्र को भी फेल कर दिया और इनको भी पूरी तरीके से बेनकाब कर दिया। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या ज्वाइन नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ज्वाइन भी कर सकते हैं। साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।